Hello friends, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने प्यारे YouTube channel Sanath easymind tutorials पर। दोस्तों ये क्वेश्चन सीरीज़ हमारा चल रहा है जिसमें कि आपको GK एवं Current Affairs के जो भी क्वेश्चन 2020 में 2020 में पूछा गया है, कोई भी एग्जाम में, सभी एग्जाम्स को कवर करवाया जा रहा है। उसमें से न कि सिर्फ क्वेश्चन और आंसर बल्कि उसके साथ आपको स्टैटिक फैक्ट्स और जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बन सकता है आगे आने वाले एग्जाम्स में वो सब अच्छे से बताया जा रहा है दोस्तों। तो अच्छे से आनंद उठाइए, मज़ा लीजिए सीरीज़ का, वीडियो को पूरा देखिए, कंप्लीटली देखिए और केयरफुली सुनिए दोस्तों, अपने ईयरफोन वगैरह लगा के फोकस करके। और अभी जो एग्ज़ाम चल रहा है आपका RRB NTPC का, उसमें भी आपको इसी सीरीज़ से क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट, डायरेक्टली रिपीट होते हुए दिखेंगे। तो आप लोग बिल्कुल से इसका फ़ायदा उठाइए। और आगे जिनका एग्ज़ाम है जो भी शिफ्ट में RRB NTPC का, सभी लोग इस सीरीज़ को एक बार ज़रूर से देख के जाइए। और आपका आगे भी जितना एग्जाम्स है, जैसे जैसे कि ICMR का एग्ज़ाम हो गया 3 जनवरी को, और आपने जो एग्ज़ाम्स भरे हुए हैं जैसे IB का एग्ज़ाम है, ssc का एग्ज़ाम है, सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। और हमने पिछले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 22 तक किया था, आज हम क्वेश्चन नंबर 23 से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 जो कि BIS SSA का क्वेश्चन है, दिसंबर में पूछा गया है। A narrow strip of land that connects two larger land masses and separates two bodies of water. ठीक है, ये क्वेश्चन आया था बाकायदा, और इसका आंसर दोस्तों अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर 2 इस्थमस, बिल्कुल सही आंसर है। ये तीनों टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। अब समझते हैं तीनों को पिक्चर के माध्यम से। देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये इस्थमस है, मतलब दो जमीन के टुकड़े हैं, लैंड मास हैं, दो जमीन के टुकड़े हैं और दो जमीन के टुकड़ों को एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा जोड़ रहा है आपस में, और चारों ओर पानी है, ये सब सी है, समंदर है, ठीक है, ये सब समंदर है। तो इस तरीके का अगर कोई आपको स्ट्रक्चर मिल जाए, ज्योग्राफी में इसको कहा जाता है इस्थमस, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, इस्थमस, ठीक है। हिंदी में देख लेना, कुछ कहा जाता है इसको, हिंदी का टर्म देख लेना। इसके बाद देखिए दोस्तों स्ट्रेट, स्ट्रेट किसे कहा जाता है? अगर दो टुकड़े जमीन के हैं और दोनों जमीन के टुकड़ों को एक छोटा सा धारा पानी का, समंदर का, उसको अलग कर रहा है, तो इस पानी के जो धारा है इसको हम बोलते हैं स्ट्रेट। जैसे आपने देखा होगा ये हमारा प्यारा भारत है और भारत और ये नीचे है श्रीलंका, ठीक है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल। तो ये जो पानी का बहाव है, मतलब समंदर है, ये पोर्शन, इसको बोलेंगे हम स्ट्रेट, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, स्ट्रेट, क्योंकि ये अलग कर रहा है, ठीक है, इन दोनों को ये अलग कर रहा है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ये क्या है, आर्कीपेलागो, ठीक है।
ये क्या है? आर्कीपेलागो। आर्कीपेलागो क्या होता है? द्वीप समूह को हम बोलते हैं आर्कीपेलागो, ठीक है। जो द्वीप समूह होते हैं ना, मतलब बहुत सारे टुकड़े टुकड़े द्वीप मिलकर अगर एक बड़ा समूह बनाते हैं, मतलब छोटे छोटे small islands, combination of small islands is known as archipelago, ठीक है। लार्जेस्ट आर्कीपेलागो क्या है? लार्जेस्ट आर्कीपेलागो कौन सा है बताइए आप कमेंट सेक्शन में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Next question number 24, Sepp Blatter was the longest remaining president of which sports body? BIS में क्वेश्चन पूछा गया था दिसंबर में। जो सेप ब्लेटर है किस खेल समिति के, ठीक है, अध्यक्ष रह चुके हैं सबसे ज्यादा समय तक, ठीक है। तो आंसर इसमें हो जाएगा दोस्तों फुटबॉल, ठीक है। फुटबॉल जो है, फुटबॉल जो फीफा है उसमें क्या थे ये? जोसेफ सेफ ब्लेटर, अभी इनका रिटायरमेंट ये ले चुके हैं और ये स्विस, मतलब जो स्विट्जरलैंड है, स्विस फुटबॉल एडमिनिस्ट्रेटर थे, जो कि आठवें प्रेसिडेंट थे, एट्थ प्रेसिडेंट ऑफ फीफा थे फ्रॉम उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2015, 1998 से 2015 तक। तो इनका शासनकाल बहुत लंबा था। और करेंटली ये क्या है, छह साल का इनके ऊपर बैन लग गया है दोस्तों, ये और कोई भी फीफा एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों हम लोग, क्वेश्चन नंबर 25 जो कि है NITI Aayog replaced whom. Again BIS का क्वेश्चन है दोस्तों, जो नीति आयोग अभी चल रहा है, नीति का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? National Institute for Transforming India, ठीक है, National Institute for Transforming India. तो नीति आयोग अभी किसके जगह में है, पहले क्या था, इनमें से ऑप्शन देखिए, आंसर हो जाएगा प्लानिंग कमीशन। पहले हमारा प्लानिंग कमीशन था जो कि 1950 को स्टार्ट हो, स्टार्ट किया गया, ठीक है, 51 में, तो ये नेहरू जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था और इसी को रिप्लेस कर रहा है अभी नीति आयोग। जनवरी 1 2015, 1 जनवरी 2015 डेट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कैबिनेट रेजोल्यूशन आया था जिसमें क्या कहा गया था, प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस कर दिया जाएगा नीति आयोग से, National Institution for Transforming India, okay. इसके बारे में जान लीजिए, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुख्यालय नई दिल्ली में है, न्यू दिल्ली। चेयरपर्सन प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी साहब हैं। वाइस चेयरपर्सन कौन है, राजीव कुमार, और सीईओ कौन है, Amitabh Kant, okay, important. Next question again from BIS, Kerala coalition party, इसका नाम क्या था? केरला कोalition पार्टी था, इसमें कुछ ऑप्शंस और थे, तो इसका आंसर हो जाएगा यूडीएफ, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, ठीक है। तो ये पॉलिटिक्स से क्वेश्चन है दोस्तों, इधर उधर से क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आपको जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं सभी स्टेट्स के, इंपॉर्टेंट स्टेट्स जैसे केरला हो गया, महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, यूपी हो गया, ठीक है, और वेस्ट बंगाल हो गया, तमिलनाडु हो गया, गुजरात हो गया और आपका इधर आसाम हो गया। तो इन तरीके से आपको नॉर्थ ईस्ट में से आसाम, गुवाहाटी, तो आपको थोड़ा थोड़ा याद रखना है दोस्तों, ठीक है। कौन सा पार्टी किस स्टेट से है, इंपॉर्टेंट पार्टीज का नाम आपको ध्यान रखना है। तो politics in Kerala is dominated by two political fronts. दो पॉलिटिकल समूह हैं जो कि केरला में मुख्य रूप से हैं। एक है communist party of India Marxist, ठीक है, और इसको कौन चलाता है, लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट, और इंडियन नेशनल कांग्रेस जिसको कि चलाती है यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, ठीक है। 1970 से ये चलता आ रहा है केरला में, ठीक है, केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगेन बीआईएस का है, which satellite was not launched by PSLV rocket launcher, ठीक है। जो पीएसएलवी रॉकेट लॉन्चर है उस वो इनमें से कौन से सैटेलाइट को लॉन्च नहीं किया है उसने, नहीं किया है, वो ऑप्शन आपको बताना है, ठीक है। तो मेरे भाई अगर आपने चुना है इसमें से आंसर आर्यभट्ट, तो बिल्कुल सही चुना है। आर्यभट्ट जो है इसको पीएसएलवी रॉकेट लॉन्चर ने लॉन्च नहीं किया है, ठीक है। अब जान लेते हैं कुछ इसके बारे में। आर्यभट्ट क्या है, भारत का पहला सैटेलाइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा दोस्तों। First, India's first satellite named after the famous Indian astronomer Aryabhata थे। इट वाज लॉन्च, कब लॉन्च किया गया था? 19 अप्रैल 1975, 19 अप्रैल 1975, इंपॉर्टेंट डेट टू रिमेंबर। कहाँ से लॉन्च किया गया था? Kapustin Yar Russian rocket launch, Russia मतलब जो रूस है, रूस का एक रॉकेट ने इसको लॉन्च किया था। और ये कहाँ पे डेवलप किया गया था? आस्त्राखान ओब्लास्ट, ठीक है, using Cosmos three M launch vehicle. इतना याद रखना जरूरत नहीं है, बस याद रखिए रशियन रॉकेट और ये डेट याद रखिए, ठीक है। और पहला सैटेलाइट था इंडिया का, और इसको बनाया किसने था? इसरो ने, ठीक है, ओके। इसरो का चेयरमैन जो कि आपको याद रखना है, इसरो का स्थापना दिवस इंपॉर्टेंट है, और इसरो का हेडक्वार्टर्स, ओके। ये तीनों चीज आप लोग नोट कर लीजिए कॉपी में, गूगल से सर्च करके इसको पढ़ लीजिएगा। Next question number 28, which state has the largest Lok Sabha seats at present? Again BIS का क्वेश्चन है, वर्तमान में किस राज्य से सबसे अधिक लोकसभा सीटें हैं? पॉलिटी का क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी जो कि है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से 80 सीटें हैं लोकसभा में, तो लार्जेस्ट उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। और बाकी सारे स्टेट्स जो है इंपॉर्टेंट उसका आपको इस तरीके से बना लेना है। देखिए ये सब चीजें, जैसे उत्तर प्रदेश से देखिए, पहले आपको देखना है कब स्टेट बना था, 24 जनवरी 1950। कैपिटल क्या है इसका? लखनऊ। डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? 75, 75 डिस्ट्रिक्ट्स। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल। प्रेजेंट आपको अपडेटेड वाला याद रखना है, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जो कि बीजेपी से हैं। तो ये सब चीजें आपको एक स्टेट से याद रखना है दोस्तों, ओके। ऐसे ही आपको राजस्थान, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश जो ऑप्शन में दिख रहा है, ये सभी स्टेट्स इंपॉर्टेंट है, तो इसके आप लोग नोट्स बना लीजिए, ओके। अब देखिए इंपॉर्टेंट क्या है, राज्यसभा से 31 सीटें हैं उत्तर प्रदेश से, लोकसभा से 80 सीट है, और असेंबली से, विधानसभा से कितना है? 403, 403। These three are also important parameters to remember for any state, okay.
Next question, question number 29, seventy third constitutional amendment किससे संपर्कित है? अगेन बीआईएस का क्वेश्चन है दोस्तों। तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किससे संबंधित है? आपके सामने ऑप्शंस है। अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही चुना है दोस्तों, पंचायती राज व्यवस्था इससे संबंधित है तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन। ठीक है, देखिए इसके बारे में कुछ हम जान लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जनवरी 2020 तक, मतलब अभी तक कितने हुए हैं टोटल? 104, 104 संशोधन हो चुके हैं संविधान में, 104 amendments India since it was first enacted in 1950। 1950 में पहली बार इसको लाया गया था फोर्स में। ठीक है, और कौन सा आर्टिकल है? 368। याद रखिए आर्टिकल नंबर 368 जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है दोस्तों। 368 आर्टिकल नंबर बताता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संवैधानिक संशोधन के बारे में, और टोटल 104 संवैधानिक संशोधन हो चुके हैं अभी तक। कैसे संवैधानिक संशोधन होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कैसे लाया जाता है? पहला होता है जिसमें कि सिंपल मेजोरिटी चाहिए, बस सिंपल मेजोरिटी चाहिए दोनों हाउस में पार्लियामेंट के, मतलब राज्यसभा और लोकसभा में, तो इजीली पास हो जाएगा। दूसरा प्रकार जो होता है उसमें क्या होता है, जो जिसमें स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, इसमें सिंपल मेजोरिटी था, इसमें स्पेशल मेजोरिटी मतलब कुछ मेजोरिटी के साथ थोड़ा ज्यादा और चाहिए, मतलब मान लीजिए 50% प्लस वन, प्लस वन चाहिए, एक ज्यादा चाहिए, ऐसे मान लीजिए आप। और जो तीसरा टाइप का अमेंडमेंट है इसमें आपको स्पेशल मेजोरिटी जो दूसरे में चाहिए उसके साथ साथ, ठीक है, अ, एक, एक भाग से मतलब वन हाफ से ज्यादा जो हमारे विधानसभा है, ठीक है, हर पार्लियामेंट के जो दोनों हाउस है, राज्यसभा और लोकसभा, उसके जो विधानसभा है ना, स्टेट लेजिस्लेचर, वहाँ से भी हमको कम से कम आधा लोगों का मेजोरिटी चाहिए, तभी जाके पास हो सकता है। ऐसे क्यों बनाया गया है? ऐसे इसलिए बनाया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्टर्स ने, क्योंकि जरूरत पड़े तो कभी कोई कैसे भी चेंज कर सकता है। ठीक है, बाद में हमारे फ्यूचर में इसको देखकर रखा गया है कि कोई आए और ऐसे ही चेंज ना कर दे, संविधान में ऐसे ही संशोधन न ले आए, तो इसके लिए कुछ रखे गए हैं रूल्स। अगर बहुत ही छोटा मोटा संशोधन है तो वो इजीली हो जाएगा सिंपल मेजोरिटी से, थोड़ा कुछ चाहिए इंपॉर्टेंट है तो उसको किया जाएगा सेकंड टाइप स्पेशल मेजोरिटी, या फिर बहुत ही ज़्यादा कुछ मतलब इंपॉर्टेंट संशोधन है जिसका कि सभी से मेजोरिटी चाहिए तो स्पेशल मेजोरिटी के साथ विधानसभा लोगों का भी उसमें हाथ चाहिए, हाथ बटाना चाहिए। ठीक है, तो तिहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन था, सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ये भाग नौ पार्ट नाइन में इंक्लूड किया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में, जो कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 1992 को ये लाया गया था। ये क्या देता है? Statutory provisions for Panchayati Raj as third level of administration in villages. जो हमारे गांव है, गांव में तीसरे चरण का ये एक संस्था बनाया गया जहां पे कि जो भी मसले हैं वो निपटाए निपटाए जा सकते हैं, ठीक है। तो पंचायती राज। इसके बाद देखिए जो चौहत्तरवां था, सेवेंटी फोर्थ था, सेवेंटी फोर्थ पार्ट नाइन ए, भाग नौ अ में इसको जोड़ा गया। यहाँ पे क्या था, एक जून 1992 को ये लाया गया था और ये देता है आपका लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज, जो कि हमारे नगर निगम पालिका है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, उसके बारे में ये बात करता है, ठीक है। अर्बन एरिया, शहर और शहरी इलाकों में भी ये लाया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी जो कि था हिस्ट्री से, तो who was the ruler of slave dynasty, गुलाम वंश का शासक कौन था? ऑप्शंस आपके सामने हैं बिल्कुल से, और इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। बाकायदा मैं, मैंने आपको बीआईएस का क्वेश्चन ऑलरेडी करवा चुका हूं, उसमें मैंने आपको बोला था इन सभी जो रूलर्स हैं इनके आप ध्यान रखिए ये किस किस वंश के शासक थे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया आपके लिए। देखिए जो दिल्ली सल्तनत था बहुत इंपॉर्टेंट था, इसमें से हमारे पांच इंपॉर्टेंट डिनेस्टी है। देखिए पहले आपका स्लेव डिनेस्टी जो कि है गुलाम वंश, इसको मामलुक वंश भी कहा जाता है, मामलुक डिनेस्टी भी कहा जाता है। कंफ्यूज मत होना मामलुक और स्लेव देखकर। 1206 से 1290 ईस्वी, 1206 टू 1290 एडी में आया था ये, ठीक है। आ, इसके बाद देखिए कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक इसके शासक थे, ठीक है। और खिलजी वंश इसके बाद आया था जो कि 1290 टू 1320 एडी में आया था। जलालुद्दीन खिलजी इसके शासक थे। तुगलक वंश आया था 1320 से लेकर 1414 तक, ग्यास ग्यासुद्दीन तुगलक इसके रूलर थे। सैयद वंश आया था, सैयद डिनेस्टी 1414 1414 से 1451 तक, खिर्ज खान इसके थे कौन? खिर्ज खान थे इसके रूलर। और उसके बाद आया था लोधी वंश, लोधी डिनेस्टी 1451 से लेकर 1526, तो बहलोल खान लोधी। तो टोटल 1206 से लेकर 1526 एडी तक हमारा दिल्ली सल्तनत चला और 1526 में आ गया आपका मुगल वंश, ठीक है। जब पानीपत का पहला बैटल हुआ था पानीपत में, जो कि हुआ था आपका बाबर और बहलोल लोधी के बीच में, जिसमें कि बाबर जीत गया था, ओके। अब देखिए next question, Tropic of Cancer, जो कर्क रेखा है उससे ये क्वेश्चन है दोस्तों, कर्क रेखा से ये क्वेश्चन है। तो Tropic of Cancer does not pass through which of the following states, BIS में आया था, दिसंबर में आया था क्वेश्चन, अभी हुआ था एग्जाम। तो कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरता है? तो अगर आपने चुना है दोस्तों ऑप्शन बी तो करेक्ट चुना है, राजस्थान से गुजर होकर जाता है, झारखंड से जाता है, पश्चिम बंगाल से जाता है। अब देख लीजिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ कहाँ से पास करता है आपका। देखिए गुजरात से पास करता है, ये जगह याद रखने का जरूरत नहीं है, बस स्टेट याद रख लीजिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इन राज्यों में से होकर गुजरता है कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ओके।
Next question, who is the newly appointed chairman of National Stock Exchange? तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज 2019 में था, 2019 में इसके कौन नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए, ठीक है, दिसंबर का क्वेश्चन है। तो आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। तो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट से आपको बिल्कुल से पढ़ के जाना है Current Affairs में, ठीक है, क्वेश्चन बन रहा है। तो देखिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो कि लीडिंग स्टॉक एक्सचेंज है इंडिया में और मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, और इसके एमडी और सीईओ कौन है? विक्रम लिमये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is a non biodegradable substance? निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर बायोडिग्रेडेबल पदार्थ है? दोस्तों ऑप्शन आपके सामने है और अगर आपने चुना है सिल्वर फॉइल तो बिल्कुल सही चुना है, चांदी का वर्क। ये, ये सब मिट्टी में मिल सकते हैं लेकिन ये मिट्टी में नहीं मिलता, ठीक है, यही है इसका मीनिंग। आप यहाँ से बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल का डेफिनेशन पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ईजी है दोस्तों, पढ़ सकते हैं इजीली। जैसे कि हमारे खाद्य पदार्थ हैं, फूड मटेरियल्स, किचन वेस्ट और अदर नेचुरल वेस्ट, ये सब बायोडिग्रेडेबल है, मतलब इजीली ये लोग जमीन में मतलब मिट्टी में मिल सकते हैं, ठीक है। बैक्टीरिया और फंगाई के द्वारा जो इनके ऊपर रिएक्शन होता है उससे मिल जाएंगे, ठीक है। जो, जो हमारे प्लास्टिक है, पॉलीथीन है, प्लास्टिक मेटल्स, एल्यूमिनियम कैन है, टॉक्सिक केमिकल, पेंट, टायर वगैरह, ये सब नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं जो कि इजीली जमीन में मिट्टी में नहीं मिलते हैं, ठीक है, और प्रदूष-, प्रदूषित करते हैं वातावरण को। नेक्स्ट क्वेश्चन बैंक से संपर्कित है। Oriental Bank of Commerce is merged with which of the following banks? तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का किस बैंक के साथ विलय हो गया, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन आपके सामने है। तो दोस्तों अगर आपने चुना है option number C Punjab National Bank तो बिल्कुल सही चुना है दोस्तों। अब आपको ध्यान रखना है क्या क्या, देखिए पंजाब नेशनल बैंक किन किन बैंक से मिलकर बना, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक, ये दोनों मिल गए पंजाब नेशनल बैंक के अंदर, ठीक है। अब देखिए कनारा बैंक जो है वो सिंडिकेट बैंक के साथ मिल गया, बस कनारा सिंडिकेट, और आंध्रा बैंक और को, को, कॉर्पोरेशन बैंक ये दोनों मिलकर बना, बनाया अभी क्या, Union Bank of India, and Indian Bank जो है वो इलाहाबाद बैंक के साथ मिल गया। ये आपको याद रखना है बैंक से, क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। Next question number 35, what was the name of the space shuttle of the first manned mission of NASA in 1981? Again BIS में पूछा गया था दोस्तों, 1981 में नासा के पहले मानवयुक्त मिशन के अंतरिक्ष यान का नाम क्या था? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, करेक्ट आंसर इज कोलंबिया, ठीक है। अब देख लीजिए इसके बारे में कुछ जान लीजिए, static facts. S T S one space transportation system 1 जो कि था पहला ऑर्बिटल स्पेस फ्लाइट नासा का स्पेस शटल प्रोग्राम था, ठीक है। और ये ऑर्बिटर का नाम क्या था? कोलंबिया। 12 अप्रैल 1981, ट्वेल्थ अप्रैल 1981 को लॉन्च किया गया था।
और 14 अप्रैल को ये वापस आया था 54.5, चौवन दशमलव पाँच घंटे, और ये घूमता रहा। 36 बार इसने अर्थ के चक्कर काटे, मतलब पृथ्वी के चक्कर 36 बार काटे, 36 टाइम्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये एसएससी स्टेनोग्राफर दिसंबर 2020 का क्वेश्चन है दोस्तों। Which river does not flow to east, मतलब पूरब के और कौन सा नदी इसमें से नहीं बहता है, ठीक है, तो आपको बताना है यही। तो ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, जो कि है परियार नदी, ठीक है, पेरियार, ये कहाँ का है? केरल का नदी है, ठीक है, परियार नदी केरल का है, ये पूरब की तरफ नहीं बहता है, मतलब ये बंगाल की खाड़ी में जाकर नहीं गिरता है। क्वेश्चन का मतलब यही है। देख लीजिए, ये लॉन्गेस्ट रिवर है, सबसे लंबा नदी है केरल का, ठीक है, और जो भी हमारे पूरब की ओर बहने वाले नदी हैं उनका नाम देख लीजिए, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी, सुवर्णरेखा, कुछ इंपॉर्टेंट नदी है। और ब्राह्मणी और वेंगई ये भी है। इसके बाद देखिए नर्मदा और ताप्ती जो है पश्चिम की ओर बहने वाले मुख्य नदियां हैं, नर्मदा और ताप्ती। ताप्ती को तापी भी बोलते हैं, ठीक है दोस्तों, तापी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये पूछा गया था एसएससी स्टेनो 2020 में, what does the letter F stands in PPF. जो पीपीएफ है, पीपीएफ में एफ का मतलब क्या होता है बताइए दोस्तों। ऑप्शन आपके सामने है, फंड, फ्रंटियर, फ्रंट या नन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा फंड। फंड क्या होता है आपको देखिए दोस्तों, पब्लिक प्रोविडेंट फंड, पीपीएफ आपने सुना होगा, पब्लिक प्रोविडेंट फंड, तो फुल फॉर्म का क्वेश्चन था। Next question again SSC steno में पूछा गया है दोस्तों, which state does the national song Utkal represents. जो उत्कल होता है वो किस राज्य का राष्ट्रगान है, ठीक है, राष्ट्रगान तो नहीं बोल सकते हम इसको, नेशनल सॉन्ग को क्या बोलते हैं हम, राष्ट्रगीत, ठीक है, राष्ट्रगीत है। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, आंसर हो जाएगा उड़ीसा। Current Affairs का क्वेश्चन है क्योंकि अभी, अ, जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं श्री नवीन पटनायक साहब ने, इन्होंने इसको उत्कल को बनाया राष्ट्रगीत, ठीक है, उड़ीसा स्टेट का, और इसका नाम क्या है, बंदे उत्कल जननी, ये गाना का नाम है, ओके।
तो दोस्तों आज हम लोग यहीं तक करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 तक, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर 39 से करेंगे। यहाँ से हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 39 से अगले वीडियो में, ओके। और आपको कैसा लगा वीडियो दोस्तों कमेंट कर दीजिए कमेंट सेक्शन में, और जो भी स्टैटिक फैक्ट्स आपको बताया जा रहा है अच्छे से उसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपका हेल्प हो इससे। बिल्कुल से कमेंट करके बताइए कैसा लगा आपको। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ज़रूर से कर दीजिए। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।